दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube चैनल Technical Ravi में। तो हर बार की तरह आज भी हम आपके लिए एक नया इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आए हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में भी आपने देखा होगा कि पिछले में काफ़ी वीडियो अभी जो मेरे पास जो यूनिक यूनिक कमेंट आ रहे हैं उन सभी कमेंट का रिप्लाई मैं वीडियो के माध्यम से दे रहा हूँ। तो दोस्तों आज का वीडियो उसी बेस पे है, मैं कुछ कमेंट्स का जवाब इस वीडियो के माध्यम से दे रहा हूँ। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों बढ़ते हैं हम पहले कमेंट की तरफ। दोस्तों ये कमेंट आया है राहुल कुमार जी की तरफ से। उनका क्वेश्चन है, पास में अटेंडेंट किसको मिलता है और कैसे अठारह सौ वाले को भी मिलता है। तो देखिए राहुल कुमार जी, मैं आपको बता दूं, जो अटेंडेंट की जो सुविधा लागू है वो है बयालीस सौ ग्रेड पे, मतलब लेवल सिक्स, जिसका ले, लेवल सिक्स एंड अबव है उसी को अटेंडेंट लागू है, बाकी को अटेंडेंट लागू नहीं है। ठीक है, तो दोस्तों बढ़ते हैं हम अगले कमेंट की तरफ। ये कमेंट आया है दोस्तों राहुल कुमार जी की तरफ से ही। उनके क्या दो कमेंट आए थे और इनके वैसे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन रहते हैं तो ये कमेंट करते रहते हैं। तो इनका क्वेश्चन है, ब्रेक जर्नी में B J U N D L S J T लिया हूँ और मुझे बी जे यू से जे टी जाना है और ट्रेन एन डी एल एस नहीं जाता है, तो क्या पास पर रिजर्वेशन हो जाएगा? तो देखिए दोस्तों, मैं सभी को बता दूँ कि जब आप पास में ब्रेक जर्नी डालते हो, ठीक है, तो उसके बाद में आप जब ट्रेन में रिजर्वेशन करोगे तो दो जो ब्रेक जर्नी आपने डाल ली है उस स्टेशन से या उस ब्रेक जर्नी से होकर वो ट्रेन गुजरनी चाहिए, ठीक है, तो ही आप उस ट्रेन में रिजर्वेशन कर सकते हो, अन्यथा आप उस ट्रेन में रिजर्वेशन नहीं कर सकते। ठीक है, उनका इनका भी क्वेश्चन उसी केस में है कि इनकी जो ट्रेन है वो एन डी एल एस नहीं जाती है और इनका जो ब्रेक जर्नी है वो एन डी एल एस दिया हुआ है। जब दिल्ली इनकी ट्रेन नहीं जा, जा रही है, वो सीधे ही जा रही है, तो इनका क्या पास में उस पर रिजर्वेशन नहीं होगा। तो ये दोस्तों आपको ध्यान रखना है, जब भी आप पास के लिए आप आवेदन करते हो तो आपको ये पहले सोच समझना कि आपको कौन से रूट पे होके कहाँ कहाँ आपको ब्रेक जर्नी डाल के आपको पास लेना है। ठीक है, क्योंकि दोस्तों बाद में जब पास इश्यू हो जाता है तो बाद में कुछ भी चेंज नहीं होता है। तो इसलिए पहले आप अपना प्लान बनाएं कि आपको कहाँ कहाँ होके और कौन सी ट्रेन में आपको रिजर्वेशन सुटेबल होगा। ठीक है, तो उसी हिसाब से आप पास के लिए अप्लाई करें और उसी हिसाब से आपको ब्रेक जर्नी डालना है। ठीक है, तो राहुल कुमार जी आप जो बता रहे हो उस ट्रेन में आपका रिजर्वेशन नहीं होगा, आपका उस ट्रेन में रिजर्वेशन होगा जो ट्रेन दिल्ली होके गुजरेगी। ठीक है ना, जो दिल्ली होके जा रही है उसी में आपका रिजर्वेशन होगा, दूसरी ट्रेन में आपका रिजर्वेशन नहीं होगा। तो दोस्तों बढ़ते हैं हम अगले कमेंट की तरफ। दोस्तों ये कमेंट आया है के डी कार्यालय अधीक्षक जी की तरफ से। उनका क्वेश्चन है, एक बार ticket karne के बाद अगर तारीख आगे बढ़ाने के लिए ticket कैंसिल करके फिर से ticket हो जाएगी क्या पास या PTO से?
तो देखिए दोस्तों, मैं आप सभी को बता दूं, मैंने पहले भी ऑलरेडी वीडियो बताया हुआ है कि पास से आप दो बार रिजर्वेशन करके और उसको कैंसिल करके तीसरी बार भी रिजर्वेशन कर सकते हो पास के ऊपर, ठीक है। लेकिन PTO के केस में दोस्तों थोड़ा कहना मुश्किल है कि PTO के केस में आप PTO का कैंसिल करके आप फिर से रिजर्वेशन नहीं कर पाओगे, ठीक है। तो इस बात का आपको ध्यान रखना है, जब भी आप PTO लेते हो तो आप सोच समझ के लें और रिजर्वेशन करते हो तो सोच समझ के करें, ठीक है। क्योंकि दोस्तों ये मैंने आपने देखा होगा कि मैंने एक वीडियो बनाया था अभी कुछ टाइम पहले ही, मेरे को वो वीडियो डिलीट करना पड़ा क्योंकि दोस्तों मैंने खुद ने क्या किया था कि मैंने एक PTO पे ticket किया था, ठीक है। तो उस ticket को मैंने फिर क्या कैंसिल करके सेम ट्रेन में मैंने डेट चेंज करके आगे का रिजर्वेशन किया था, लेकिन ट्रेन सेम थी, लेकिन ट्रेन सेम थी और मैंने उसको सिर्फ डेट चेंज किया था, ठीक है। लेकिन फिर मैंने वीडियो अपलोड किया, उसके बाद में दो से तीन हमारे लिए एम्प्लॉय भाइयों का मेरे पास कमेंट आए कि हमने आपके वीडियो को देख के और हमें हमने कैंसिल कर दिया PTO की ticket को और फिर हम दोबारा करने लगे तो उसमें नहीं हो रहा है। तो ऐसा दोस्तों इस केस में जैसे ऐसा है तो फिर आपको क्या कि PTO पे ticket कैंसिल नहीं करनी है, आपको सोच समझ के पहले करना है, ठीक है। हाँ, मान लो जैसे हो सकता है जैसे मैंने जो किया था कि मैंने ट्रेन सेम थी, मैंने उसको ticket को कैंसिल करके उसी PTO पे मैंने उसी सेम ट्रेन में डेट चेंज करके रिजर्वेशन किया था, तो मेरा हो गया था, ठीक है। तो उस केस में मैं श्योर था, लेकिन मैंने क्या उसको उस PTO से ticket को कैंसिल करके मैंने दूसरी ट्रेन में नहीं किया था, मैंने सेम ट्रेन में किया था और डेट चेंज किया था, तो इसलिए मेरा हो गया था। इसलिए मैंने उसी बेस पे दोस्तों वो उसी बेस पे मैंने वो वीडियो बना के अपलोड किया था। लेकिन जब और हमारे एम्प्लॉय भाइयों से नहीं हुआ, उनका क्वेश्चन आया, तो फिर मैंने वो वीडियो डिलीट कर दिया था कि मैं नहीं चाहता किसी और रेलवे एम्प्लॉय भाइयों का PTO ख़राब हो, ठीक है। तो इसलिए दोस्तों मैं तो आपको PTO के केस में यही कहूँगा कि आपको सोच समझ के आपको PTO apply करना है और उसी के अनुरूप आपको रिजर्वेशन करना है सोच समझ के, ठीक है। तो दोस्तों PTO क्या है, ख़राब हो जाएगा, एक बार कैंसिल कर दिया आपका नहीं हुआ तो आपका PTO ख़राब माना जाएगा, ठीक है ना, ख़राब हो जाएगा वो। तो इसलिए आपको सोच समझ के करना है, आप उसको कैंसिल करके फिर से ट्राई ना करें। आप सोचे भाई मैं फिर से रिजर्वेशन कर लूँगा PTO पे, तो ऐसा आप ना करें बिल्कुल भी, ठीक है। मैं तो आपको यही कहूँगा कि आप पहले सोच समझ के सारे काम करें, ticket भी ऐसे अप्लाई करें, रिजर्वेशन भी ऐसे करें। तो दोस्तों बढ़ते हैं अगले कमेंट की तरफ। दोस्तों वीडियो आगे शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात और बोलना चाहूँगा, यदि आप हमारे चैनल पे नए हैं या पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन ऑन कर दें ताकि जब मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल सके और आप वो वीडियो देख सकें। क्योंकि दोस्तों आगे जो भी HRMS से संबंधित नए नए अपडेट्स आते हैं उन सभी अपडेट्स का वीडियो मैं इस चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ टाइम टू टाइम।
दोस्तों ये कमेंट आया है बासुदियो तिर्की के नाम की तरफ से और उनका क्वेश्चन है, PTO से थर्ड एसी में ticket बुक कर सकते हैं क्या और कितना पैसा लगेगा। तो दोस्तों बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन उन्होंने पूछा है। हमारे सभी रेलवे एम्प्लॉय भाइयों को ये इस बात की जानकारी होनी चाहिए। तो देखिए मैं आपको एग्जांपल के तौर पे बताता, बताता हूँ। मान लीजिए आप इंटाइटल हैं स्लीपर क्लास के, ठीक है, आपके पास स्लीपर क्लास का PTO है और उस PTO पे आप थर्ड एसी में रिजर्वेशन करना चाहोगे तो कितना पैसा लगेगा, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल मान लीजिए आपका PTO है दिल्ली से लेके मुंबई तक का, ठीक है, और दिल्ली से मुंबई तक का जो ticket का किराया है स्लीपर क्लास का वो है छः सौ रुपये फॉर एग्जांपल, ठीक है, और जो थर्ड एसी का है वो है बारह सौ रुपये। और जब आप PTO से और स्लीपर क्लास में रिजर्वेशन करोगे तो आपको रूल का पता होगा कि जो वन थर्ड किराया है वो आपको पे करना पड़ेगा। जैसे मैंने छः सौ रुपये बताया आपको किराया लगेगा स्लीपर क्लास का, तो उसमें वन थर्ड मतलब आपको दो सौ रुपये आपको पे करने पड़ेंगे यदि आप स्लीपर क्लास का रिजर्वेशन करते हो, स्लीपर क्लास के PTO के ऊपर दो सौ रुपये लगेंगे, ठीक है। और अब आप स्लीपर क्लास के PTO के ऊपर थर्ड एसी में रिजर्वेशन करना चाहोगे तो जो दो सौ रुपये जो वन थर्ड किराया है स्लीपर क्लास का, वो दो सौ रुपये ही आपका माइनस होगा आप थर्ड एसी का जब ticket करोगे उसी PTO पे। तो मैंने थर्ड एसी का बताया था आपको बारह सौ रुपये, तो बारह सौ में सिर्फ वो दो सौ रुपये ही कम होंगे और आपको क्या कर, आपको हज़ार रुपये उसमें पे करने पड़ेंगे जब आपके स्लीपर क्लास के PTO के ऊपर आपका थर्ड एसी में रिजर्वेशन होगा, जब आप उसमें हज़ार रुपये पे करोगे, ठीक है। तो मेरे ख्याल से दोस्तों आपको समझ आ गया होगा। ये तो था आप स्लीपर क्लास के जब इंटाइटल हो, और ऐसे मान लो आप थर्ड एसी के इंटाइटल हो ऑलरेडी और आप थर्ड एसी PTO पे और थर्ड एसी में रिजर्वेशन करना चाहोगे तो उसमें आपका वही वन थर्ड किराया लगेगा थर्ड एसी का, ठीक है ना। जैसे मैंने बताया था थर्ड एसी का मान लो जो किराया है वो बारह सौ रुपये है, तो उसका तीसरा हिस्सा आपको पे करना पड़ेगा जब आप थर्ड एसी में रिजर्वेशन करोगे। तो दोस्तों मेरे ख्याल से आप सभी समझ गए होंगे। फिर भी आपको कोई ये समझ नहीं आ रहा है और किसी को कोई क्वेश्चन हो इस संबंध में तो वो कमेंट जरूर करिएगा, हम फिर से उसका आपको रिप्लाई बताएंगे। तो दोस्तों बढ़ते हैं हम अगले कमेंट की तरफ। दोस्तों वीडियो ज़्यादा लेंथी हो गया है तो जो कमेंट बच गए हैं उन कमेंट का रिप्लाई मैं आगे आने वाले के वीडियो में उनका रिप्लाई दे दूंगा। तो ठीक है दोस्तों, बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। टेक केयर और हाँ दोस्तों खुश रहा करो।